नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। G twenty G twenty G twenty इसका इंतजार इतने समय से था और वो जश्न शुरू हो गया है। और जैसी हमको उम्मीद थी, इस जश्न के केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। इस दिल्ली ने जिस तरह से उसे सजाया गया, हर कोने पर जिस तरह के पोस्टर्स लगे हैं, उनमें मोदी जी खुद विराजमान हैं। हर एक का स्वागत वह खुद करते हुए इन तमाम पोस्टर्स, होर्डिंग्स में दिखाई दे रहे हैं। हर खबर उनके इर्द गिर्द है। हम सब जानते हैं मोदी जी के बारे में, यह तो होना ही था, इसमें कोई अचंभे की बात नहीं। सबसे बड़ी बात, यह पूरा का पूरा आयोजन हो रहा है, इसका केंद्र बिंदु रखा है भारत ने वसुधैव कुटुम्बकम, one earth one family one future, यानी हम सब एक हैं, यह पूरी दुनिया एक है, एक ही परिवार है। और देखिए, सबसे बड़ी विडंबना कि जिस समय यह आयोजन देश की राजधानी दिल्ली में हो रहा है, उस समय इस पूरे देश में देश को तोड़ने वाली ताकतें, नफरत पैदा करने वाली ताकतें हर कोने में सर उठाकर चल रही हैं और उनकी सरपरस्ती सीधे-सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकारें कर रही हैं। लिहाजा एक बड़ा प्रश्न चिन्ह कि जब हम दुनिया के 20 देशों को यहां बुलाते हैं, अतिथि देश भी यहां पर हैं, ऐसे में क्या नफरत जो पूरे देश में फैली है वह हमारे विश्व गुरु होने की राह में रोड़ा तो नहीं अटकाएगी? सोचिए मोदी जी। इस आयोजन के लिए देश की श्रमजीवी जनता ने बहुत मेहनत की, दिन रात काम हुआ, दिल्ली को चमकाया गया। और जैसा कि मोदी जी ने कहा था कि जब मेहमान घर में आए तो घर को बहुत सुंदर दिखाया जाना चाहिए, और निश्चित तौर पर सोने चांदी की थाली में, महाराजा थाली में परोसकर हम अपना वैभव दिखा रहे हैं। और जिस तरह से संवाददाता सम्मेलन में बाकायदा बताया गया कि इस पूरे आयोजन के पीछे क्या मकसद है, किस तरह से बड़े पैमाने पर आम भारतीय नागरिक को इसमें शामिल किया गया, वह एक दूसरी तस्वीर भी पेश कर रहा है कि आखिर क्या वजह है कि जब यह आयोजन हो रहा है, देश की राजधानी में हो रहा है, तब तमाम नागरिक जो इसे चमका रहे हैं वह नजर से ओझल कर दिए जा रहे हैं। क्या यह एक बड़ा सवाल होना चाहिए? क्या जो इंक्लूसिव डेवलपमेंट का सवाल है, बहुत बड़ा सवाल है G-20 देशों के सामने, उसमें जो सबसे हाशिए पे खड़ा व्यक्ति है, क्योंकि विश्व में no one should be left behind, यानी किसी को भी आप विकास की इस दौड़ से पीछे नहीं छोड़ सकते। यह जो सवाल है, यह सवाल होस्ट कंट्री भारत के सामने भी मौजूद है। और ऐसे में बीबीसी की यह रिपोर्ट, जो एक छोटी सी रिपोर्ट है, बहुत कुछ बता रही है। न्यूज़ क्लिक भी लगातार इस तरह की खबरें दे रहा है कि दरअसल भारत को बनाने वाले असल लोग, मेहनत कश लोग, गरीब बस्तियां, झुग्गियां, क्या ये सब नजर से ओझल कर देने से हमारा इंडेक्स बढ़ जाएगा?
G-20 खत्म हो जाएगा, उसके बाद आके रहने लग जाना आप, हैं? नहीं तो अभी यहाँ से नहीं हटोगे तो आपको मार के हटा दिया जाएगा, नहीं तो यहाँ से।
पुलिस वाले ये बोल रहे हैं कि परसों तक यहाँ पर दिखाई मत देना कोई भी, कहीं भी जाओ, चाहे अपने घर जाओ, कहीं भी जाओ, मगर यहाँ दिखाई मत देना दिल्ली में। दिल्ली पूरी बंद है अभी। अगर पुलिस वाले अगर नहीं हम हटेंगे यहाँ से तो मारना चालू करेगी पुलिस वाली।
और हम लोग यहाँ सोते तो उस पर भी पुलिस वाले आके तंग कर रहे हैं, भैया आप लोग खाली कर दो, यहाँ सोने नहीं मिलेगा। तो आप लोग अब क्या कर सकते हैं, किससे लड़ें, कहाँ जाएं? सरकार तो हमारी शायद सुनेगी नहीं।
जितने 20 देश आए हैं, उन 20 देशों में अगर स्वास्थ्य का पैरामीटर लीजिए, सेहत का पैरामीटर लीजिए, तो हम 19वें नंबर पर खड़े हैं। ये सारे सवाल G-20 में जो मंथन हो रहा है, जो मंथन होगा, उसमें एक अहम हिस्सा होना चाहिए। भारत मंडपम में जो संवाददाता सम्मेलन किया गया, उसमें बताया गया, बहुत शान से इस बात का दावा किया गया कि भारत मदर ऑफ डेमोक्रेसी है। और यह भी कहा गया कि यहां लोकतंत्र की परंपरा 7000 साल पुरानी है। बहुत दिलचस्प नजारा है कि लोकतंत्र की परंपरा का जब दावा होता है तब हम 7000 साल पीछे जाते हैं, लेकिन भारत में और खास तौर से इस आयोजन के इर्द गिर्द इंडिया बनाम भारत की लड़ाई लड़ते हैं, क्योंकि यह लड़ाई बता रही है कि हम दुनिया को अपना घर नहीं मानते, हम तमाम भाषाओं को अपना घर नहीं मानते, हम यहाँ अंग्रेजी बनाम हिंदी की लड़ाई लड़ते हैं। लेकिन देखिए G-20 के ये तमाम होर्डिंग्स, तमाम बैनर, यह सब अंग्रेजी में लिखे गए और शायद देश की राजधानी में यह पहला आयोजन है जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की फोटो के साथ जितनी प्रचार सामग्री लगाई गई वह सब अंग्रेजी में लगाई गई। मोदी जी, यही हम आपको बहुत समय से कह रहे हैं। हम तमाम भारतीय नागरिक जो देश के संविधान में विश्वास रखते हैं, कि आप हिंदी को अंग्रेजी से मत लड़ाइए, उत्तर को दक्षिण से मत लड़ाइए, यह सब एक ही हैं, सब भारतीय हैं। और दरअसल यही है वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा, यही है जिसे लगातार आपके नेतृत्व में चलने वाली टीम नजरअंदाज कर रही है। अचानक ही ये जो सारा विवाद G-20 के इर्द गिर्द हुआ, क्योंकि जब लोग जाएँगे राष्ट्रपति जी के यहाँ खाना खाने, तब वे सोचेंगे जरूर कि भारत में इतनी असहिष्णुता क्यों, भारत और इंडिया के बीच यह लड़ाई क्यों, यह लड़ाई अंग्रेजी की है या यह भी एक जुमला है। फिलहाल वेलकम टू भारत हो या वेलकम टू इंडिया, इससे मुझे बहुत फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरे देश के कॉन्स्टिट्यूशन में, मेरे देश के संविधान में, आईन में बहुत साफ लिखा है इंडिया और भारत, यह संघ है तमाम राज्यों का। दोस्तों, हम सब अतिथि देवो भव में विश्वास करते हैं, यानी जो मेहमान है वह देवता सरीखा है। अब देखिए, ये जो देवता आए हैं अनेक देशों से, यहाँ पर अलग-अलग अंदेशों के साथ आए हैं, अलग-अलग डील्स होनी है, अलग-अलग विमर्श होने हैं। इन सब के बारे में हम आप कैसे सोचेंगे? यह मैं जानबूझकर इसलिए कह रही हूं क्योंकि ठीक उस समय जिस समय G-20 हो रहा है, उस समय इस देश का जो एक शीर्ष संस्थान है IIT मंडी, उनके निदेशक डायरेक्टर लक्ष्मीधर बेहरा, वह अपनी क्लास में बच्चों से कहते हैं कि अच्छा इंसान वही हो सकता है जो मीट न खाता हो, और इस तक वो रुकते नहीं हैं, वह आगे बढ़ते हैं और तमाम छात्रों से हामी भरवाने की कोशिश करते हैं, कहते हैं तेज बोलो, ये बात सही है कि नहीं। और जो अवैज्ञानिक सोच बैठी है इस निदेशक पद पर बैठे व्यक्ति के दिमाग में, वो यहाँ तक पहुँचती है कि हिमाचल में जो बड़े पैमाने पर लैंडस्लाइड्स हो रहे हैं, उसका रिश्ता भी वह शख्स जोड़ता है मीट खाने से, कि लोग बड़े पैमाने पर मीट खा रहे हैं, नॉनवेज खा रहे हैं, इसलिए इतनी बड़ी प्राकृतिक आपदा आ रही है। अब आप देखिए, अगर उनके चश्मे से हम इन मेहमानों को देखें तो शायद ही एक भी मेहमान ऐसा नहीं मिलेगा जो इनकी डेफिनेशन के हिसाब से अच्छा इंसान हो, क्योंकि देश ही नहीं पूरी दुनिया में बड़े पैमाने पर लोग नॉनवेज खाते हैं। सवाल यहाँ यह है कि इस तरह की अवैज्ञानिक सोच जो फैलाई जा रही है, ये फैलाने वाली जो सोच है, इसे चेक कौन करेगा मोदी जी? क्योंकि यह एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। जब आप बात कर रहे हैं कि भारत विश्व गुरु बनेगा, इस तरह की सोच वाले व्यक्ति, क्योंकि वह अनगिनत नौजवानों को ट्रेन कर रहे हैं, ऐसी ट्रेनिंग भारत को गर्त में ले जाएगी, विश्वगुरु के रास्ते पर कतई नहीं ले जा सकती। IIT के डायरेक्टर लक्ष्मीधर बेहरा के इस कथन पर कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने बहुत मार्के का ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि यह शख्स जितने समय तक इस पद पर बैठा रहेगा, लोगों का, छात्रों का और विज्ञान का नुकसान करेगा। और यह मैं आपको बताना चाहूंगी कि यह शख्स पहली बार नहीं, इससे पहले भी ये प्रेतात्माओं को भगाने के संदर्भ में चर्चा में आ चुका है। और सोचिए, यह IIT मंडी का डायरेक्टर है। लेकिन हैरानी इसलिए नहीं होती इन तमाम लोगों से क्योंकि मोदी सरकार ने जिस तरह से वैज्ञानिक सोच पर, तर्क पर, दिमाग पर हमला किया है, उसकी वजह से तमाम संस्थाएं इस तरह के लोगों का घर बन गई हैं। याद आता है कि किस तरह से अचानक रातों रात डार्विन की थ्योरी, जी हां, डार्विन की थ्योरी, वह सिलेबस से गायब कर दी गई। और तो और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद ही बोल चुके हैं कि गणेश जी प्लास्टिक सर्जरी का बेहतरीन एग्जाम्पल हैं। अनगिनत बातें हैं मोदी जी की यहां पर, लेकिन मैं सिर्फ यह कहना चाहूंगी कि इस तरह की नफरत विज्ञान से, मांसाहार से, महिलाओं के अधिकार से जिन लोगों को है, जो सोच है, वह G-20 पर भी भारी पड़ती है। क्योंकि लोग, दुनिया, दुनिया का मीडिया जिन मुद्दों को हम आपके साथ साझा कर रहे हैं, इस पर बहुत पैनी निगाह रखे हुए है। दुनिया का मीडिया यह बता रहा है कि भारत ने G-20 के लिए कितने बड़े पैमाने पर गरीबों को बेदखल किया। लेकिन यहां पर जब हम चर्चा करने जा रहे हैं G-20 में कि ग्रीन टेक्नोलॉजी क्या होगी, जब हम बात करने जा रहे हैं लोगों से कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होगा, और जब हम बात करने जा रहे हैं तमाम देशों के बीच सहमति बनाने की कोशिश हो रही है कि क्लाइमेट चेंज का जो जोखिम है, जो रिस्क है, जो जानलेवा मार है, उससे हम और आप कैसे बाहर आ सकते हैं, तब यह अवैज्ञानिक सोच सबसे बड़ी अड़चन के तौर पर खड़ी होती है। दोस्तों, हम सब चाहते हैं और देश का हर निवासी चाहता है कि देश का नाम दुनिया में रोशन हो, और ये रोशन तभी हो सकता है जब भारतीयों के पास लोकतंत्र होगा सही मायनों में, जब हम और आप दुनिया में तो बाद में नाम रोशन करने जाएंगे, सबसे पहले आपस में प्रेम से रह सकते हैं या नहीं रह सकते हैं, इस पर हम फैसला कर पाएंगे। अब आप देखिए, एक फिल्म आती है जवान, शाहरुख खान की, बायकॉट जवान का Twitter पे ट्रेंड कराया जाता है।
और G-20 के वजह से उस पर उतना हंगामा नहीं मच पाता जितना शाहरुख खान की पिछली फ़िल्म पर मचा था पठान पर। लेकिन सोच बदली नहीं, यानी कहीं से भी जब मोदी सरकार प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा कर रही है कि लाखों लोगों को हमने G-20 की प्रक्रिया में लगाया, यानी वसुधैव कुटुंबकम की विचारधारा के साथ जोड़ने की कोशिश की, तब ऐसा लगता नहीं कि उनकी वन अर्थ वाली योजना में उनके भक्तगण शामिल हुए थे। वे कहाँ रह गए थे भक्तगण? G-20 किस तरह से दुनिया को तमाम जलते सुलगते सवालों से निकालेगा, कोई रास्ता खोज पाएगा कि नहीं? चीन, अमेरिका और रूस, इनके बीच जिस तरह से सत्ता का टकराव है, उसमें भारत कोई निर्णायक भूमिका निभा पाएगा, यह तो निश्चित तौर पर आने वाले दो तीन दिन में हमारे सामने होगा। लेकिन इसी बीच जिस समय G-20 का जश्न शुरू हुआ है, ठीक उसी दिन देश की छह राज्यों से जो विधानसभा बाई इलेक्शंस हुए, उसके परिणाम आए। उनमें से सिर्फ़ एक विधानसभा का ज़िक्र मैं आपसे साथ करना चाहूँगी। यह विधानसभा उत्तर प्रदेश घोसी विधानसभा है। यहाँ से भाजपा के दारा सिंह लड़ रहे थे, जो पहले समाजवादी पार्टी में थे, समाजवादी पार्टी छोड़कर भाजपा में गए, लिहाजा यहाँ चुनाव हुआ। यह चुनाव इसलिए बहुत खास है दोस्तों, क्योंकि इस चुनाव को जीतने के लिए योगी आदित्यनाथ, जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने पूरी ताकत लगा दी, पूरी ताकत। तमाम मंत्री वहाँ मौजूद थे, जिला जिला, कस्बा कस्बा, मोहल्ला मोहल्ला प्रचार चल रहा था। और शायद जो लोग यहाँ से दूर बैठे थे, उन्हें लग रहा था जीत भारतीय जनता पार्टी की होगी। और उससे भी बड़ा सवाल, आज दिन में जब एक संवाददाता पहुँचता है भाजपा के एक मंत्री के पास, एक नेता के पास पूछने के लिए कि घोसी में भाजपा पीछे चल रही है, तो देखिए वे क्या कहते हैं।
शुरुआती रुझान तो लेकिन आप लोगों को हरा रहे हैं, चार हजार के लगभग चौथा राउंड हो चुका है, दो हजार से ज्यादा से पीछे हो।
ऐसे ही संत कबीर नगर में था, जब ऐसे ही एरिया वाइज होता हो, अगर एरिया पाकिस्तान वाला है तो बक्से जब खुलते हैं तो लगता है पाकिस्तान जीत रहा, और जब एरिया हमारे लोगों का आ जाता है तो पता चला वो गायब हो जाते हैं।
पाकिस्तान वाला एरिया मतलब?
मतलब जिस समय में सपा का वोट है, जिसमें एक तरफ के जिनके तरफ वो तुष्टिकरण नीति की वजह से इकट्ठा किए हैं, तो जो उसकी आबादी जगह जगह है तो वो बक्से कभी एक एरिया वाइज होते हैं, वो साइड से खुलते हैं तो लगता है वो उनको जीत रहे हैं। जैसे हम संत कबीर नगर लगता था।
वे कहते हैं अभी पाकिस्तान से रिजल्ट आ रहा है, जब हमारे इलाके से रिजल्ट आएगा तब आप देखिएगा हम ही जीतेंगे। मोदी जी, मैं बस आपका ध्यान इस नफरत की ओर दिखाना चाहती हूं। देखिए जरा, ये आप ही के अपने लोग हैं जो एक ही विधानसभा में मुसलमान बस्ती को कह रहे हैं पाकिस्तान, और आप इन्हें हेट स्पीच में नहीं लेंगे, आप इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। सवाल यह है कि जब G-20 में आप उन तमाम देशों के लोगों से मिल रहे हैं जिसमें से कोई ईसाई है, कोई मुसलमान है, आप वहां पर धर्म का भेद नहीं करते, सबके साथ खड़े होकर हंसते हुए तस्वीर खिंचाते हैं। जब आप वहां कर सकते हैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर, तो देश में आपके भक्तगण अपने ही पड़ोसी पर इतने उग्र हिंसक क्यों होते हैं? क्योंकि यह छवियां आज की तारीख में सिर्फ घोसी विधानसभा या सिर्फ तमिलनाडु या सिर्फ उदयनिधि के ऊपर हमले में सीमित नहीं रहती, इसकी गूंज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होती है। शायद G-20 के बाद आपको और आपके भक्तगणों को यह समझ आए कि दुनिया एक तब होगी जब आप भारत में तमाम भारतवासियों को एक समझना शुरू करेंगे, भारत और इंडिया में फर्क करना बंद कर देंगे। शुक्रिया।